विद्यारतियों को नमस्कार मैं रमेश प्रसाद बढ़ोनी फ्रिजिक्स परवक्ता राज के एंटर कॉलेज मिस्रास पट्टी से आज हम कक्षा दस में भातिक बिग्यान का जो छेतर है अंतिम पार्ट के बिद्द धारा चुम्बक्या प्रभाव वाले पार्ट में से हम जो पढ़ने वाले हैं वो उस पर बात करेंगे लेकिन इससे पहले हमने जो पूर्व सेशन में पढ़ा था वो ये था कि सामन ने जो लौह चुम्बक की अपदार्थ हैं उन में एक आकरशन करने का गुण होता है जिस जो हर उन बस्तों में पाया जाता है जैसे लौह चुम्बक की अपदार्थ होते हैं उन समय गुण पाया जाता है इसी तरह से हमने पढ़ा था कि चुम्बक के प्रकार क्या होते हैं हमने ये भी पड़ा था कि चुम्बक के सिरों के निकट वहबिंदु जहां चुम्बक का कर्शन अदिक्तम होता है उसको हम धुरू कहते हैं हमने यह जानकारी ली थी कि किसी चुम्बक के जो भाते गुण होते हैं उन में से प्रतम गुण यह होता है कि जब हम किसी चुम्बक को स चुमभ़के अक्छ कहते हैं हमने चुमभके छेतर और चुमभके बलरेखाऊं में सीखा था हमने यह बहुत जो परेरण कहते हैं तो आओ आज के पा जो सेशन है उसमें हम जो पढ़ाने वाले हैं या सीखने वाले हैं उसमें से मुख्यत है हम सबसे पहले बात करेंगे फ्लैमिंग के बाम हस्तनियम की फिर हम पढ़ेंगे बिदूत मोटर यानि इलेक्टरिक मोटर को और फिर इसके बाद हम पढ़ेंगे फ्लैमिंग का दाय हाथ का नियम यानिए फ्लैमिंग राइट हैंड रूल्स और फिर इसके बाद हम विद्दूजनिद्र और कुछ अभ्यासकार या आंकिक प्रश्ण पर हम कुछ फोकस करेंगे बाम हस्तनियम फ्लैमिंग के बाम हस्तनियम के अनुशार यदि हम अपने बाएं हाथ के अंगुठे तरजनी तथा मद्या उंगली को इस परकार से फिलाएं कि वो तीनों मीचुली पर्पेंडिकुलर हो यानि एक दूसरे के लंबवत हो तो तरजनी जो उंगली है वो चुम्ब के छेतर की दिशा और मद्या उंगली जिसको मद्यमा क नियम कहते हैं इसके अनेकों उधारण हैं जैसे की बिद्धुत मोटर सरोपर्थम हम इस पर बात करेंगे या बोर्ड परीच्छा में भी एक्जाम में आता है कि मोटर कैसे काम करती है मोटर क्या होती है मोटर में क्या क्या पार्ट्स होते है और किस नियम प्याधार पर य बिद्दयुत मोटर के सिद्दान्थ के अनुसार गिसी कुंडली को चुम्बके छ्थेते में रख कर उसमें जूश भीद्द्दारा प्रभावित की जाए तो कुंडली पर एक बल कारे करता है। और यहाँ बल कुंडली को उसके अक्ष पर गुमाने में मदद करता है बिदूत मोटर में जो एक हमारे पार डिस्क होती है वो दिक परिवर्टा का काम करता है यानि वो जो डिरेक्शन होती है उसको चेंज करता है तो दिग परिवरता मनलब जो डिरेक्शन को मूव कराता है तो किसी परिपत में बिदुधारा के प्रभाव को एकसाइट करने में यानि उसको बढ़ाने में यह जो बलाय होता है वो काम करता है बिदुधारा को बढ़ाने में यह एकसाइट करने में जो ये दोनों भुजाएं यहाँ पर होती है उन पर आरोपित बलों की दिशा को ये एकसाइट करता है और इस प्रकार से कंडली की जो पहली भुजा है परतम साइड है जो पहले नीचे की और थी उस पर एक धका लगता है बल लगता है और वो उपर की और आ जाती है इसी प्रकार जो कुंडली की जो दूसरी साइड में जो दूसरी भुजा है वो पहले भुजा के उपर होती है तो उस पर फोर्स लगता है तो वो नीचे के ओर चली जाती है इस तरह से कुंडली अपनी धूरी पर जो है वो हाफ रोटेशन करती है आदा घून करती है तो हाफ रोटेशन एक टाइम में हाफ रोटेशन एक टाइम में तो लगबग 180 डिग्री पर वो रोटेट करती है यहनि हाफ 90 डिग्री फिर वापस 90 डिग्री तो इस तरह से वो 90 औ था उसकी धूरी की दिशा में जब आदा गुर्णन पूरा हो जाता है तो हमारे पास हाफ साइकल मिल जाता है तो प्रतेक आदे गुर्णन के बाद विद्दु धारा में जो एकसैटिंग मोमेंट होता है वो इस क्रम को दोहराने के कारण कुंडली में धूरी पर एक जो है हमारी मोटर पर लगी जो कुंडली है वो घूमने लग जाती है तो किसी मोटर का जो सिद्दान्थ है और कारविदी है उसमें जो लगी वी एक कुंडली होती है यह आयताकार कुंडली जो होती है वो मैगनेट के बीच में रखी जाती है और यह सकतिसाली फिल्ड मैगनेट जो होता है एक वियांत्रिक बल का कारे करता है जो कुंडली को गुमाने में मदद करती है यह सिद्दान्त हम जादा तर उन सभी बिद्दत उपकरणों में देखते हैं जो हमारे घरों में जैसे हमारे पास घरों में बहुत सारी युक्तियां ऐसी होती हैं जिन में हम मोटर को यूज करते हैं और बहुत सिंपल सा एक्जामपल है जैसे कि हम घर में पानी खीचने के लेवी मोटर लगाते हैं तो वो भी इसी तरह के सिद्दान पर काम करती है इसी तरह से जो गैलवनो मिटर होते हैं या बिजली के अन्य उपकरण होते हैं वो सभी मोटर के एक्जामपल हैं और ये फ्लैमिंग के बाम हस्तनियम के सिद्दान पर कारे करते हैं तो इसका हम प्र यानि उसका जो center part है, फिर उसकी जो कुंडली है, फिर उसमें लगे वे commutator है, फिर प्रस्स हैं, जो उसमें हमें ये देखने क्या कारे करते हैं, फिर उसका field magnet है, और उस circuit diagram में हमें एक energy source चाहिए होता है, एक battery चाहिए होता है, तो एक battery, तो ये बिदुद मोटर के प्रमुक भाग हैं, और इनको हम detail में इनके बारे में बात करेंगे, तो जैसा कि आप चितर में देख रहे हैं, कि हम जो center की बात कर रहे हैं, कोर की बात कर रहे हैं, यह एक नरम लोहे का cylinder है, जिसे एक axle पर लगाया जाता है, और axle को सरलता से घुमाने वाले जो ball bearing पर ये टिका होता ह है, इसके एक तरफ सॉफ्ट लगी होती है, जो 37 साली चुम्ब के चितर को उत्पन करने का कारे करती है, इसके चारों और की कुंडली में जब धारा प्रवावित की जाती है, और फिर बात करते हैं कुंडली की, तो कुंडली नरम लोहे के टुकडे को यदि हम यहाँ पर center म चेतर होता है, वो एक कुंडली के रूप में होता है, यहीं कुंडली एक नरम लोहे के टुकडे पर, अगर हम copper wire की winding कर दें, तो जो यहाँ ABCD का जो आपको आयताकार जो part दिख रहा है, वो एक तरह की कुंडली है, और इसमें विद्दुधरा को प्रवाइद किया जाता है इसी तरह से यहाँ पर S1, S2 दो कम्यूटेटर हैं, और कम्यूटेटर का काम है कि यहाँ पर कुंडली के सीरों के बीच जो है इसको जोड़ देते हैं, और इसको जब हम Excel के साथ जोड़ कर गुजारते हैं, तो इसमें जो कुंडली है, वो उसको half rotation कराने में मदद करता है, यानि इसका जो कार है, वो पर half cycle में बिद्धु धरा की दिसा बदलना है, यानि वो एक बार जो है उसको 90 डिग्री पॉजटिव गुमाएगा, फिर 90 डिग्री नेगटिव गुमाएगा, तो उस cycle को करने में हमाले पास S1, S2 की भूमी का मौतपूर्ण होती है, इसी तरह स ब्रस्स होते हैं, यहाँ पर दो ब्रस्स B1 और B2 हैं, तो यह जो ब्रस्स हैं, यह कारवन ब्रस्स होते हैं, या गन मेटल के बने वे होते हैं, और यह जो ब्रस्स S1 और S2 हैं, इनको मजबूती के साथ, कुंडली के साथ, यानि कॉयल के साथ बांदा रहता है, यानि कनेक् पूर्पूर्ण भूमिका होती है यानि घूमती भी कुंडली को निरंतर बिद्दु धरा परवावित कराने का जो कार है वो ब्रसल्स का है इसी तरह से यहाँ पर एक फील्ड मैंगनेट है जिसका आकार कॉनकेव सिलंड्रिकल है और यह कुंडली को कुंडली को जो है कुंड मैंगनेट के बीच में रखते हैं और इसका कार है कि एक पावरफूल मैंगनेटिक फील्ड जनरेट करना पैदा करना ताकि जादा से जादा मेकेनिकल इनर्जी या अंतरिक उर्जा हमें प्राप्त हो सके तो यहाँ पर इसका काम ही यह है कि जो इलेक्ट्रो मैंगनेटिक कुछ इलेक्ट्रिकल फील्ड से जो मैंगनेटिक फील्ड चेंज हुआ उससे जो इनर्जी पैदा होगी वो अधिक से अधिक इनर्जी को यह कनवर्ट कर देगा मेकेनिकल इनर्जी में तो इसका बहुत बड़ा रोल है यहाँ पर इसी तरह से यहाँ पर हम एक डिसी बैट सकते हैं जिसका कार है कि कुंडली को हम इनीशल स्टेज में धारा परदान करेंगे यानि करन्ट सोर्स हमारे पास यहाँ पर डिसी बैटरी है जो कि आपको सरकुट में दिखती है तो हम इसकी वरकिंग पर बात करेंगे कि यह कैसे कार्य करता है तो जैसा कि आप चितर में देख रहे हैं कि यहाँ पर ABCD कुंडली 36 इस्तिती में एक फिल्ड मैंगनेट के बीच में रखी होती है जो चुंबकिया छेतर कुंडली के बिलकुल पैरलल होती है तो जो कुंडली है कुंडली से जो बिद्धु धरा गुजारते हैं तो वहाँ पर एक चुंबकिया छेतर के साथ यानि जो वहाँ पर कपल आफ वागनेटिक फिल्ड है उसके प्रभाव से वो जब घूमती है तो यहाँ पर हम सीधा कह सकते हैं कि जो फ्लैमिंग का बाम हस्त का नियम है उसके अनुसार अगर हम देखें तो जो AB हिस्सा है यह उपर की और गुमेगा तो कुंडली क का जो पहला हिस्सा AB है जब वो उपर को घूमेगा तो कुंडली के CD हिस्से में बिद्धारा C से D और चुंबक्या छेत्र उत्तर से दक्षण की और उत्पन होगा और CD नीचे की और गती करेगी तो यानि AB उपर की और आएगा तो CD नीचे की और जाएगा तो इस तरह से द क्लॉक वाइस डिरेक्शन में उसको घूमाएंगे तो यानि फस्ट टाइम में वो क्लॉक वाइस डिरेक्शन में घूमेगी और उसे हम कह सकते हैं कि वो 90 डिगरी पे घूमेगी तो इस तरह से जो चुंबक्या छेत्र वहाँ पर मैगनेटिक फिल्ड के बीच में पैदा हो इसे जो है फिस्ट थाफ घुमने पर युदरा फिर वापस ब्रस लगे हुए हैं सुरी जो सिल्प रिंग महाँ पर है वो उसको वापस घुमाने में वहन टे डिरी घुमाने में या वहन टी डिगरी पर कमुनिकेट करने के बाद वह उसको फिर से current के साथ जोड़ती है और जो कड़ी हमारे पास यह जो ring हमारे पास वहाँ पर s है वो ब्रस से अलग हो जाती है और इस इसे कुंडली फिर वापस आ जाती है और फिर current जो है हमारी c d a b से b a d c दिशा में प्धरत्य वर्तन हो जाती है वापस आ जाती है इस फरकार कुनली जो है हमारी फिर से निरंतर जो है वो घूमती रहती है और घड़ीकी सुई कीदिसा में घूमती है तो यानि हाफ रोटेशन करती है फिर वो वापस टैसों से जो है और ब्रस्स से अपना कॉमुनिकेशन करके वापस फिर उसको भूमाती है तो यह घटना लगातार चलती रहती है जिस से हमें लगातार यांत्री-कूरजा मिलती रहती है बिदुत मोटर का जो मुख्य उप्योग है वो हम जो रेफिजरेटर्स हैं उनमें बिदुत मोटर होती है बिदुत पंकों में होती है वासिंग मसीन में होती है इस तरह से जो ब्लेंड्स होते हैं कंप्यूटर होते है आदी बहुत सारे ऐसे उपकरण हैं जहां पर बिदुत उंगली और अंगुठे को इस प्रकार से स्ट्रेच करें कि वो तीनों एक दूसरे के लंबवत हो तो यहां पर जो तरजनी है वो चुम्ब के छीतर की दिशा की और संकेत करेगी और जो अंगुठा है वो चाला की गती यानि मोशन की दिशा बताएगी और जो मद्यम उंगली है वो वहां पर कितनी करंट इंडक्शन करंट वहां पर है उसकी डारेक्शन बताएगी तो यानि कि हमारा अगर ये तीनों उंगलिया एक दूसरे के परपंडिकुलर हो तो यहां पर तरजनी मैगनेटिक फिल्ड को जो अंगुठा है वो फोर्स को और जो हमारी मद्यम उं जनित्र यानि एसी जनरेटर या एसी डाइनमो तो एसी डाइनमो एक ऐसी युकती है जो हमारे पास जो फ्लैमिंग का राइट हैं रूल है उसके अनुसार कारे करती है तो किसी चालक में जो इंडक्शन करंट है वो तब उत्पन होती है जब वहां पर चुम्बक्य छीतर म है उसके कारण जो हमारे पास अंडक्टिव करंट उत्पन होगी उसके अनुसार यहाँ पर हमारे पास पैदा होगी क्या इलेक्ट्रिक पावर या एसी तो एसी जनरेटर एक ऐसी युकती है जो हमारे पास एक मेकेनिकल energy को electrical energy में convert करेगी परत्यावर्ती जनित्र या AC generator के जो मुख्य भाग होते हैं जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं सबसे पहला भाग होता है armature armature का यहाँ पर मतलब है कि जो आप देख रहे होंगे ABCD जो एक कुंडली है यह भी एक कुंडली वैसी है जैसे कि हमने मोटर में भी पड़ी थी कि एक नरम लोगे की क्रोड पर हम तांबे की wiring कर देते हैं बहुत ज़्यादा संख्या में हम यहाँ पर wiring के number of tons करते हैं तो उतना ज़्यादा powerful magnetic energy वहाँ पर उत्पन होगी induction होगा और इसको हम यहाँ पर armature नाम देते हैं और यह armature जो है Excel पर यानि धूरी पर लगातार घूमेगा इस तरह के example आपने देखे होंगे कि जैसे गिरते वे पानी में या हवा या भाप की जो सहायता है उसकी मदद से भी आपने देखे होंगे जिसे घरा तोगेरा भी होते हैं वहाँ पर भी आपने टर्वाइन्स देखी होंगी कि वो किस तरह से हवा या पाने की मदद से एक एकसल पर जो है कोई आर्मेचर या कोई पंखा या कोई ऐसी बिलेड जैसी लगी होती है जो गूमती है तो ये उसी तरह का एक उपकरण है दूसरा पार्ट इसका जो मुख्य पार्ट है वो है फिल्ड मैगनेट तो किसी भी गुडली को शकतिसाली चुम्बकों के बीच जब हम रख देते हैं तो वहाँ पर मैगनेटिक फिल्ड के बीच में रखते हैं तो वहाँ पर ये जो पर्मनेट मैगनेट है वो इस तरह का जूम्बक के छीत रुत्पन करता है और उसके कारण वहाँ पर एक लगाये जाते हैं और इनका मुख्य काम है चुम्ब के छेतर उत्पन करना इसका तीसरा जो पार्ट होता है वो स्लिप रिंग होता है तो स्लिप रिंग धातु के दो खोकले रिंग जैसे यहां पर दिख रहे हैं आपको आरवन और आरटू जो कुंडली की धुरी पर लगे हो हैं तो इनका काम है आरवेचर के घुमने के साथ अरवन और आरटू के साथ घुमते रहना तो यह जो में है जो है सिलिप रिंग पर लगे होते हैं और यह आरवेचर को गुमाने में ले जाया जाता है यानि जो हमारा output है वहाँ तक ले जाया जाता है और इसको जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि हमने एक galvanometer के साथ इसे जोड़ा है यानि हम वहाँ पर current measurement करने के लिए यहाँ पर जो युक्ति लगाई है जो धारा को मापेगी वो ब्रसल्स के साथ लगाई हुई है तो यहाँ पर हमें पता चलता है कि inductive current circuit में कितनी बह रही है इसकी जो कारविदी है वो क्या है तो जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर क्या हो रहा है जब कुंडली को चुमबक के धुरूओं यानि North South Pole के बीच में रखते हैं तो जो इसक AB जो है नीची की और और CD उपर की दिशा में आ जाता है इसी तरह से उत्री धुरूओं के निकट जो चुमबक के बलर रेखाएं वहाँ पर पैदा होती है वो जो CD धुरूओं है यानि दक्शनी धुरूओं के निकट रेखाओं को काटने लगती है इससे AB और DC में प्रेर से सीक्योर बहती है और यहाँ पर जो प्रभावि विद्द्ध धारा है वो DC BA की दिशा में चलने लगती है तो आदे चक्कर के बाद कुंडली के AB और DC में या अपनी इस्तिती को बदलने लगते हैं इसी तरह से AB दाईं तरफ और DC बाईं तरफ हो जाएगा इससे AB ऊपर और DC नीचे के ओर चला जाएगा इस परिवरतन के कारण कुंडली की जो धारा की दिशा है वो आदे गुमाओं के बाद वापस उलड़ जाएगी और हम कह सकते हैं दो सिरों के जो धन और रण धुरवन में यहाँ पर जो परिवरतन होगा उससे यहाँ पर प्रत्यावरती धारा जो है वो उत्पन होगी और यही परत्यावरती धारा को हम आउटपुट में यूज़ करेंगे सामने तोर पर यहाँ पर जो देखा गया है यह कुंडली है जो यह एक सेकंड में लगवग पचास बार घूमती है तो हम कह सकते हैं कि इसकी जो फ्रिक्वेंसी है वो 50 ह तो एक चक्कर में धारा अपनी दिशा को दो बार बदलती है इस विवस्ता में एक ब्रस सदा उस बुजा के सा संपर्क में रहता है जो चुम्बक्य छेतर में उपर की और गती करती है और दूसरा ब्रस सदा नीचे की और होता है जो उसके संपर्क में रहती है तो इस तरह से हमारे पास जो AC generator है सीधा हम कह सकते हैं कि यह एक तरह से magnetic field induction की वज़े से यहाँ पर हमारे पास AC current को generate करने में मदद करता है इसलिए इसको AC generator बोलते हैं और यह ठीक just motor के उलट है वहाँ पर हम mechanical energy पैदा करते हैं और यहाँ पर हम electrical energy पैदा करते हैं इसको हम एक इसका जो electromagnetic wave है sine wave की मदद से भी इसको देख सकते हैं कि किस तरह से armature rotate करता है कि armature के half rotation पर first 90 degree पर वो खहां होता है फिर वो next half में खहां पर होता है फिर तीसरे rotation में और चौतरे rotation है तो किस तरह से वो पूरा 360 rotation पर एक complete एक तरह का sine wave जैसा वो produce करता है इसलिए जो AC wave है उसका symbol भी sine wave जैसा ही होता है जिसको कि हम एक wave जो है अनुप्रस्त wave के रूप में भी देख सकते हैं और यहाँ पर हम इसको animation के मदद से भी यहाँ पर हम इसको देख सकते हैं कि किस तरह से जब armature गूमता है तो हमारे पास alternating current उत्पन होती है इसी तरह से